हेलो आपका हर मील हेल्दी होना चाहिए ऐसा मैं हमेशा कहती हूँ लेकिन ब्रेकफास्ट हेल्दी होने के साथ साथ डिफ्रेंट और इंट्रस्टिंग भी होना चाहिए चाहे खुद के लिए कुछ स्पेशल ही क्यों ना बनाना पड़े लेकिन मेरी बहुत सी फ्रेंड्स हमेशा मुझे कहती हैं कि इतनी सारी रिस्पोंसिपल्टी होती हैं कहां टाइम मिलता है खुद के लिए कुछ स्पेशल करने का उसके लिए मैं एक ही चीज कहूँगी खुद को इंपॉर्टन्स दिना शुरू किजिए टाइम मिलना शुरू यह देख लेते हैं फर्स्ट रेसिपी विचिस ओवर्नाइट ओट्स क्यूंकि यह रोल्ड ओट्स नहीं है इसलिए आप इनको कुक्ली भी बना सकते हैं या फिर ओवर्नाइट सोक करके भी रख सकते हैं लेकिन प्लेन ओट्स लें कभी मसाला ओट्स ना लें तो उसके करेंगे और बस इसे ऐसे ही फ्रिज में रख देंगे और सुबा के लिए आपका ब्रेकफास्ट ओल्मोस्ट रेडी है और सुबा जब आप इस कप को बाहर निकालेंगे तो देखेंगे कि ओट्स और चिया सीड अच्छे से सोक हो चुके हैं और उसके बाद डालेंगे हम इ इसमें important vitamins, mineral, fiber and antioxidants होते हैं वीक में तीन मील आपके ओर्स के होने ही चाहिए during weight loss second recipe is puffed rice उसके लिए एक बाउल में हम सबसे पहले लेंगे one and a half cup puffed rice साथी उसमें डालेंगे कटी हुई capsicum, कटे हुए onions, साथी आड़ करेंगे tomatoes, two tablespoon add करेंगे roasted peanuts, साथी आड़ करेंगे salt, black pepper and green chili according to your taste, साथी आड़ करेंगे lemon juice और अपका healthy instant breakfast ready है क्योंकि यह low calories and fat free breakfast है तो weight loss में भी आपके लिए काफी helpful होगा, but हो सकता है यह आपको काफी लंबे time तक fulfill ना करवाए, so you can have any fruit when you are hungry next recipe is green smoothie, starting your day with green breakfast smoothie is a great way to get energy तो उसके लिए सबसे पहले हम लेंगे पालक के पत्ते, साथी डालेंगे कुछ धनिया पत्ता, खीरे के कुछ pieces, अपनी मर्जी का fruit आड़ कर सकते हैं, मैं आड़ कर रही हूँ, banana, papaya, एक cup डाल देंगे हम curd का, साथी आड़ करेंगे protein, powder, यह totally optional है, आप honey भी आड़ कर सकते ह साथी याड़ करें थोड़ा सा पानी और इसे grind कर लें, your green smoothie breakfast is ready, green smoothie के amazing results आप देख सकते हैं, अगर आप इसे 30 days तक continuously consume करते हैं, क्योंकि यह आपके immune system को strength देती है, और natural weight loss में भी काफी helpful है fourth recipe is sprout sandwich, उसके लिए हम लेंगे half cup of sprouts, साथी डालेंगे एक boil किया हुआ potato crush करके, 3-4 potato हमेशा boil करके अपने fridge में रखें, क्योंकि यह हमेशा kitchen में काम आने वाली vegetable है, उसके बाद इसमें add करेंगे हम salt, red chili powder, chaat masala, आम चूर powder, इसे अच्छे से mix कर लेंगे, और यह filling आपकी ready हो ग sprout sandwich is easy and delicious breakfast, क्योंकि sprouted seeds में high fiber content होता है, जिससे हमारा digestion improve होता है, and it is also a very good source of protein last recipe is avocado egg sandwich, avocado में बनाना से भी जादा potassium होता है, and loaded with fiber and fatty acids, और इस sandwich में यह binding का काम भी कर रहा है, लेकिन अगर आपको avocado available नहीं है, then you can add mayo in very less quantity, क्योंकि binding के लिए हमें कुछ तो चाहिए, तो अब किसी knife की help से हम avocado को अच्छे से peel कर लेंगे, और उसके बाद इसको crush करके add करेंगे, इसी तरह से हम boil egg को भी अच्छे से crush करेंगे, और इसमें mix कर देंगे, और इसके बाद इसमें add करेंगे, कटे हुए onions, coriander leaves, salt add करेंगे, साथी डालेंगे black pepper और इसको अच्छे से mix कर लेंगे, साथी इसमें add करेंगे lemon juice, तो आपकी filling ready है, इसके बाद इसे whole wheat bread के उपर spread करें, and enjoy your healthy sandwich.